हेलो एबरीवन, वेलकम टूर चैनल, आई होब कि आप अपने हाफ एली एक्जाम के लिए बहुत ही सादा अच्छी तरीके से स्टेडी कर रहे होंगे, तो आज काई वीडियो बहुत ही सादा इंपोर्टेंट है, ये इसलिए है क्योंकि आज हम लोग क्या करने वाले हैं, हमें तो पेपर पहली पता लगया, तो एक तरीके से मैं क्या कर रहा हूँ, पेपर आप लोगों के लिए लिए लीक कर रहा हूँ कि भई या पेपर तुम पहली जान दो, और इसको देखने के बाद में एक आपके प्रैक्टिस हो जाएगी, सेगिंड आपके फॉर्मुला, कहने को तो एक नमबर की क्योशन है, लेकिन इन में से कुछ क्योशन ऐसे हैं, जो की थोड़े लेंदी है, आपको पता लगेगा, जब हम इसे सॉल्ट करेंगे, तो आपको अच्छी से पता लग जाएगा, कि यह जो पीपर में क्योशन से एक एक नमबर में भी थोड़े ब इसके बाद में कहा गया कि where p and q are the prime numbers and if hcf इनका given है जो hcf of a,b is equal to यहाँ पर given है कि p की power m और q की power n फिर इसके बाद में इसे की साथ में दिया गया कि जो lcm है इनका वो है p की power r और q की power s अब आपको निकालना है कि m plus n और q r plus s की value क्या होगी तो देखो इसको solve करते हैं अब जैसे इसको solve करेंगे तो आपको यह पता होना चीकि जो hcf होता है ऐसे number का वो यह होता है कि इसकी कितना common factor हो सकते हैं अब अगर बात करें आपर p की terms में तो p में आपर बस only p square हो सकता है p की power 3 नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पर maximum value क्या है p square तो यहाँ पर इसकी value आजागी p square और फिर उसके बाद में आपर अगर बात करें q की तो q कितना दिया वा है यहाँ पर q हो सकता है maximum 3 तो यहाँ पर हो गया p cube ठीक है आपको यह करना है कि minimum lowest निकाल लेना है कि सबसे lowest power p की कितनी है वो है 2 और q की है वो है 3 और फिर इसके बाद में आप इसको लिख सकते हो कि p की power m is equal to q की power n और यहाँ से आप लिख देंगे कि m is equal to 2 और n is equal to आपके पास में value आजागी 3 यह हो गया और फिर इसके बाद में आप second लेते हैं वो लेते हैं LCM को लेकर के कि LCM क्या होगा LCM होगा कि maximum power कितनी हो सकते किसी चीज़ की तो जैसे कि यहाँ पर बात करें कि p की maximum power कितनी है वो है 3 तो इसको हम लिख देंगे p cube और फिर उसके बाद में q की maximum power क्या है वो है 4 तो यहाँ पर इसको लिख देंगे q 4 और फिर यहाँ से इसको compare कर देंगे यह कितना given था कि यह given था p की power r और q की power s तो यहाँ से r की value आजएगी हमारे पास में 3 और s की value जो आजएगी वो आजएगी आपके पास में 4 यहाँ पर जो value पुझेगी उसको solve करते हैं जैसे कि m प्लस n तो आप यहाँ पर बोलोगी कि 2 प्लस 3 और फिर उसके बाद में r plus s तो यहाँ पर हो जएगा 3 plus 4 तो यहाँ से इसका जो correct answer रहने वाल है वो रहने वाल है 35 इसका correct option रहेगा फिर इसके बाद में चलते है question number second में जिसके अंदर की कहा गया है कि let p be a prime number p कोई एक prime number है और उसमे quadratic equation given है और एक quadratic equation given है जिसका कि p क्या है alpha is equal to यहाँ पर given है p तो आपको यह पता होना चाहिए कि अगर यह किसी equation का root है तो जैसे हम यह values में put करेंगे तो वो क्या होगी वो p of x जो equation है वो हो जाएगी 0 तो अभी वही करेंगे सबसे पहले option number a को check करते option a के अंदर क्या करेंगे कि x के जगह पर हम क्या करेंगे p को put कर देंगे तो x square के जगह पर p square हो जाएगा minus of p into p plus of p और यहाँ से जब इसे solve करेंगे तो यहाँ पर p square से तो p square cancel out हो जाएगा लेकिन यहाँ पर हमारे पास में बच जाएगा एक p तो मतलब यह p इसका root नहीं है फिर इसके बाद में option number b है option b के अंदर आपको solve करना होगा कि x square minus of यहाँ पर p plus 1 into x और यहाँ पर यहाँ पर आजाएगा plus of p is equal to 0 आप क्या करोगे आप इसके अंदर x की जगह पर क्या करोगे की P को पूट करोगे तो जैसी आप इसको पूट करोगे यह पर यहाँ पर पहस की जैगा प्लस अफ प्लस अफ प्लस पी तो यहां से यह जो equation है यह हो जाएगी 0 तो इसका मतलब यह होगा कि इसका b option एकदम से correct answer हो गया है Then फिर इसके बाद में चलते हैं पे इसमें क्योशे नमबर 3 में क्योशे नमबर 3 के अंदर कहा गया है कि एलफा एंड बीटा आर दे जीरोस अफ पॉलनॉमियर तो इसका मतलब यह है कि यह इसके रूट है और एक्विशन गिवन है कि एलफा प्लस ओफ बीटा इस एक्वल टू है एलफा इंटू बीटा मतलब एक तरफ कहा गया है कि यह जो सम है सम ओफ रूट है और दूसरी तरफ जो है यह है प्रॉड़क्ट ओफ रूट तो हमें यह बात बहुत ही अच्छे से पता है हमें वो रिलेशन यहाद होना चाहिए तो वो रिलेशन क्या है वो रिलेशन यह होता है कि सम ओफ रूट जो की अलफा प्लस बीटा होता है वो क्या होता है वो होता है माइनस ओफ बीटा जो होता है वो होता है सी बाइ अब यहां से A, B, C की value निकालेंगे तो यहाँ पर बोल देंगे कि A is equal to कितना हो गया P, B की value यहाँ से आगई माइनस 2 और C की value यहाँ से आगई 3 और इसे solve करना है अब जैसी से solve करेंगे तो यहाँ से alpha plus beta की value जब हम निकालेंगे तो minus of B, जो की 2 है minus minus of 2 divide by में आपर P और is equal to हम इसे कर देंगे यहाँ से direct कर देते है alpha plus beta यह वाल इसे को सीधा solve कर देते है और alpha plus alpha and to beta की value यहाँ से आजएगी 3P divide by में आपर आजएगा P और यहाँ से जब आप करोगे 3P is equal to P तो यहाँ से जब आप इसे solve करेंगे तो आपके पास में P की जो value आएगी वो आएगी आपको कमेंट सेक्शन में बताने की P की value क्या है जल्दी से बताओ कि कौन से वाला option करेक्ट आप इस concept देना ही होगा देखो बहुत ज़्यादा simple है इसमें गलती मत करके ना अगर इसमें किसी की गलती होगे ना तो फिर देख लेना अच्छी बात नहीं है ठीक है और फिर इसके बाद में चलते हम क्योशे नंबर फोर्थ में अब क्योशे नंबर फोर्थ में कहा गया है कि आपको दो equation दी हुई है जैसे कि अगर मैं लिख दू की line 1 की equation है वो है 3x plus of y is equal to 1 और line 2 जो है उसकी equation आपको given है 2k minus 1 into x plus of k minus 1 into y और is equal to यहाँ पर given है 2k plus 1 ठीक है अब यहाँ पर इस equation के अंदर कहा गया है कि यह inconsistent है तो inconsistent की condition यह होती है कि अगर कोई भी एक condition के अंदर यह inconsistent होते हैं तो आप यह बोच सकते हो कि a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2 यह condition आपको लगाने हो इसे solve करना है अब आपको a bc की value निकालने होगी तो यहाँ पर यह जो है इसको हम compare करेंगे ax1 और plus of b1 y is equal to यहाँ पर c1 नहीं plus of c1 होता है और is equal to 0 होता है तो यहाँ से a1 की value आजाएगी 3 जिसको कि मैं आपर लिख देता हूं 3 divide by में a2 a2 मतलब हो जाएगा 2k minus 1 यह वाली जो value है यह हो जाएगी a2 की यह value हो जाएगी वह जाएगी b2 की तो वही हम यहाँ पर put करेंगे a2 की value आजाएगी 2k minus 1 और is equal to यहाँ पर b1 की value जो है वह है 1 क्योंकि y एकल है तो यहाँ पर यह होगा 1 divide by में आपर यहाँ आजाएगा k minus 1 is equal to जब आप इसे solve करेंगे तो यहाँ से हो जाएगा 3k minus 3 is equal to 2k minus 1 तो यहाँ से k की value हाजाएगी आपके पास में 2 और यहाँ पर option में भी k की value 2 है तो यह एकदम से correct answer हो गया then फिर इसके बाद में चलते हैं हम next question की तरफ जो की हमारा आता है question number 5 question number 5 के अंदर एक जो है आप लोग को एक trick है trick से इसको solve करोगे trick ही कहेंगे इसको या फिर एक property होती हो वही है अगर वो नहीं आती तो एक्जाम में question solve नहीं होगा और एस एक parallelogram है जिसकी vertex आपको given है P है 3,4 Q है minus 2,3 और R है minus 3, minus 2 और आपसे कहा गए कि fourth vertex S को निकालो तो हम क्या करेंगे सबसे पहले simple सा एक parallelogram को draw कर लेते हैं जो कि हमने यहाँ पे draw कर लिया है अब इसके बाद में इसकी जो property होती है उसे से यह solve होगा otherwise एक question solve नहीं होगा तो यहाँ पर इसको लिखेंगे P, Q, R और S आपको क्या करना है कि इक order के लिखना है। कु लॉओकמ׵ाईस में लिखो या anti-clockwise में लिखो हो आपको इसको एक order में ही लिखना होगा और जो मैं बात कर रहा था trick की, trick इसमें ये है कि जो diagonal होते हैं, जो diagonal होते हैं parallelogram के, वो क्या करते हैं, कि एक दूसरे को bisect करते, तो वो ही यहाँ पर यह property लगेगी, जो diagonal होते हैं, वो एक दूसरे को intersect करते, तो हम यहाँ पर diagonal draw करते हैं, P से Q में, और Q से S में, ठीक है, तो यह यह क्या हो जाएगा यह है इनका midpoint यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा इसका midpoint तो फिर अब उसके बाद में आपको क्या करने ओ होगे इसका midpoint तो आप क्या करोगे इसकी vertex लिख लो सबसे पहले तो P की vertex गिवन है 3,4 और क्योंकि vertex है आपर माइनस 2,3 और R की vertex है वो है माइनस 3,2 और जो S की vertex है वो आपको निकालनी है X,Y बोल देते हैं अब यह midpoint का formula याद दोना चाहिए जो midpoint का formula है वो होता है कि X1 plus of X2 by 2 divide और फिर divide by 2 और Y1 plus Y2 by 2 ठीक है अब आपको यहाँ पर इसके coordinates निकाल लोगे तो वो आप निकालोगे कि midpoint जो कि आप बोल देते हैं midpoint of PR निकालते हैं जो कि क्यों हो जाएगा तो आप लिख दोगे कि यहाँ पर 3 और plus of यहाँ पर minus 3 by 2 और comma में आप लिख दोगे कि यहाँ पर minus 4 minus 2 by 2 ठीक है तो यहाँ से इसके coordinates आजेंगे 0,1 ठीक है यह क्या आगे यह आगे O के coordinate आगे ठीक है अभी आपको क्या करने इसी तरीके से आपको लगाना होगा कि S और Q का जो midpoint है वो भी यही रहेगा वो क्या रहेगा वो रहेगा जीरो कॉमा वन इसका coordinate रहेगा और फिर इसका इस में फॉर्णल लगाओ कि तो आपको X और Y की value मिल जाएगी तो देखो एक बार आच्छी से आपको solve करके दिखा देता हूं कि यह midpoint आप लिख देता हूं मैं 2,1 और S के coordinates आपको given है X और Y तो X-2 by 2 और कॉमा में यहाँ पर आजाएगा Y plus 3 और यहाँ पर आजाएगा 2 और फिर इसके बाद में आप इसको compare करोगा कि X-2 जो है is equal to 0 तो यहां से जब आप इसे solve करोगे तो यहां पर आपके पास में X की value आजाएगी 2 और यहां से Y की value जब आप solve करेंगे Y plus 3 by 2 is equal to 1 तो उसके बाद में जब आप इसकी solve करोगे तो यहां से आपको Y की value मिल जाएगी वो मिल जाएगी minus 1 तो इसका जो correct answer है आपके पास में S is equal to 2, minus 1 इसका correct answer है C option एकदम से correct हो गया इसका फिर इसके बाद में हमार पास में आता है question number 6 जिसके अं triangle है ABC और एक triangle है PQR यह दोनों क्या है similar है और यह है कि AM और AN जो है उनके altitudes है ABC के तो हम क्या करते कि दो triangle draw कर लेते हैं ठीक है इस तरीके से हमने क्या करने है दो triangle को draw कर लिया और इसमें ही होगे इसका बीच में altitude तो यह बोल देता हूं कि मैं A B और C और फिर उसके बाद में इसी तरीके से हमार पास में दूसरा भी एक triangle है इसके अंदर यह एक vertex हो गया है इसका इसका नाम दे देते हैं हम PQR ठीक है और इसके अंदर जो इनके altitudes है वो बोल देते कि यह है M और यह है N ठीक है अब उसके बाद में क्या given है इसमें given यह है कि AB का square divided by में PQ का square is equal to यहा solve करोगे root लोगे तो under root of AB square divided by में हाँ पर under root of PQ square और यहां पर under root of 4 by under root of 9 तो यहां से मिल जागे हो जाएगा 2 by 3 और यह हो जाएगा AB upon में PQ is equal to 2 by 3 यह हो गया अब यहां से solve करने के बाद में आपको यहां पर एक property आद होनी चाहिए कि जब कभी भी दो triangle similar होते हैं तो उनक ratio यहां पर यहां देटना कि यह property है कि ratio of altitude ratio of altitude is equal to यहां पर होता है ratio of side तो यहां से हमने ratio of side तो निकाल लिया और फिर यहां से ratio of altitude बोल सकते हैं कि AM upon में PN is equal to यहां पर हो जाएगा 2 by 3 तो 2 by 3 होगे इसका एकदम से correct option ठीक है यह बहुत जाद सिंपल था है इसमें बस ही property आ तो यह solve हो जाता तो यहां पर 2 by 3 इसका correct option हो गया फिर इसके बाद में चलते हैं यहां पर question number 7 में question number 7 में कहा गया है कि x 10 of 60 degree into यहां पर आ जाता है cos of 60 degree is equal to यहां पर sin of 60 degree or into यहां पर हो जाएगा cot of 60 degree ठीक है अब आपको इससे solve करना है तो जाब इसको solve करने के लिए जाओ is equal to sin of 60 degree by cos of 60 degree कर दो यहां से का करो कि cos को इधर transfer कर दो यह हो गया cot of 60 degree तो यहां से जब आप इसे देखोगे तो यह क्या बन जाएगी यह बन जाएगा यहां पर 10 of 60 degree और 10 of 60 degree से 60 degree को हमने काट दिया तो यहां से x की जो value आ गई वा गई cot of 60 degree अब यहां पर जब इसके options को option में तो यह given ही नहीं है option में तो कुछ और ही दिया हुए 10 और इसके terms में हमारे तो cot 60 आ रहा है तो हम इसको क्या कर सेकती कि इसको 10 में convert करेंगा 10 में कैसे convert कर सकते इसको बोल सकते हैं आपने वो property पढ़ी होगी कि cot of मतलब cot of theta is equal to रहता है 10 of 90 minus theta तो यहां पर theta की value क्या है वो है 60 तो यहां से आजएगा 10 of 90 minus 60 तो यहां से आजएगा कि 10 of 30 degree तो x की जो value आजएगी वो आजएगी 10 of 30 degree तो यह हो गया b option इसका एकदम से correct then फिर इसके बाद में चलते हैं question number 8 में जिसके अंदर की कहा गया है कि sin theta है और जो cos theta है उसकी value आपको given है वो है under root of 2 और आपको निगालना है 10 theta plus cot theta की value क्या होगी तो अब इसको कैसे solve करेंगे तो इसको solve करने के तो तरीका है वो बहुत ही ज्यादा आसान है जब कभी भी आ अब trigonometry में stuck हो जाओ कुछ भी नहीं दिखरा आगे तो आपको क्या कर लेना है square कर देना है अब हम square करते हैं इसके उपर इधर square कर देते हैं और इधर square करते हैं जो जब आप इसको solve करेंगे तो यहां से हो जाएगा sin square theta plus of cos square theta plus of 2 sin theta into cos theta और फिर उसके बाद में is equal to 2 और इस की निगा, इसके पूरे की value क्या होती है वो होती है 1 तो यहां से आपके पास में sin theta into cos theta तो अब यह इसको यहां पर आव जाएगा 1 और यह 2 है यहं peunda gigon aspire गे ए इसको याद रखेंगे ना है आप sin theta by cos theta में और उसके साथ में इसमें add कर दो कि cos theta upon में sin theta इसको convert करो और फिर जब आप इसे solve करोगे तो नीचे LCM तो आजाएगा sin theta into cos theta और फिर उपर जब आप करोगे कि यह आजाएगा sin square theta plus of cos square theta तो यहां से उपर वाला जो इसकी value है यह तो हो जाएगी 1 मतलब numerator हो गया 1 और sin theta into cos theta के value अभी अभी आपने निकाली थी तो 1 upon में 1 by 2 तो यहां से आपकी value आगी 2 तो 2 हो गये इसका एकदम से correct option ऐसे questions के अंदर बस आपको square करना है और आपको answer आपके हाथ में होगा और फिर इसके बाद में चलता हम question number 9 में question number 9 के अंदर कहा गया कि एक आपको given figure है और इसके अंदर कहा गया कि DE is parallel to BC और यहां पर AE क्या है वो है A unit और EC क्या है वो है B unit AE की value है A और इसकी value है B तो यहां से हम बोल सकते कि AC की value हो गई वो होगी A plus B ठीक है क्योंकि total है तो total इसका हो गया और फिर इसके बाद में given है कि DE जो है वो है X और BC जो है वो है Y अब इसके बाद में आप पर एक वो ratio वाली trick यहां पर काम है कि ratio वाली जो theorem थी उसमें यह था कि अगर दो side parallel होती है दोनों triangle के अंदर तो आप क्या करोगे तो मतलब इसके अंदर यह दोनों triangle से similar भी है इसलिए यह लगा रहे हैं वो यह है कि DE का ratio DE upon में क्या कर देना आपको BC is equal to जो छोटी side है वो है AE upon में हापर कर देना है आपको AC और फिर आप इसको solve करो तो DE की value जब आप रखेंगे वो हो जाएगा X upon में हापर Y is equal to यहाँ पर आजएगा A upon में A plus B आप यहाँ पर आपको निकालनी होगी X और Y के value इसकी terms में क्योंकि option उसी में दिया में है तो आप बोलोगे कि X is equal to यहाँ पर हो जाएगा कि भाईया Y को इधर transfer कर दोती हो जाएगा A Y divided by में A plus B और यहाँ से question बहुत यहाँ सनी से solve हो गया और C option इसका एकदम से correct answer हो गया इसके अंदर बस यही था कि ratio जो होता है अगर कोई भी दो triangle similar होते हैं और उनमें parallel side होती है तो D E upon में BC is equal to A E upon में AC फिर इसके बाद में आरे पास में आते है question number 10 जिसके अंदर की कहा गया है कि एक ABCD क्या है trapezium है जिसके अंदर की AD is parallel to BC और 80 के value है 4 cm और उसके diagonal AC और BD हैं वो intersect कर रहे हैं एक दूसरे को O के उपर तो आपको निकालना है कि जो BC की है वो क्या रहेगा तो सबसे पहले तो हम क्या करते हैं कि trapezium draw कर लेते हैं जैसे कि यह हमारा trapezium हो जाएगा इस तरीके से हमारा trapezium हो गया और इसके अब diagonals draw करते हैं diagonal हमने यह कर लिए draw और फिर उसके बाद में अब क्या का गया है वो सब हम इसमें solve करते हैं अब इसकी vertex कैसे होंगी वो होंगी A, B, C और D और यहां पर इनको common point क्या है वो है O अब उसके बाद में आपको इसको solve करना है अब इसमें कहा यह गया है आपको given यह है कि AO upon OC is equal to DO upon में OB is equal to half है तो मतलब यह है कि OA की value है वो है 1 और जो OC की value है वो है 2 और इसी तरीके से OD की value है वो है 1 और OB की value है वो है 2 अब आपको निकालने होंगे आप पर triangle आप जैसे कि हम triangle बात करें triangle O, A, D ये नीचे वाला triangle है एक और फिर एक ये है उपर वाला triangle तो इन दोनों के अब हम बात करेंगे triangle O, B, C ठीक है अब इनको ये similar है अब similar कैसे होए भाईया similar इसलिए होए क्योंकि यहाँ पर एक तो B, C, A, D के parallel है तो ये वाला जो angle है ये दोनों के अंदर बराबर होगा फिर second यहाँ पर vertical opposite angle हो जाएंगे ये वाला और इसके नीचे वाला तो ये दो angle बराबर होगे तो यह होगे यहाँ पर similar triangle जब ये similar triangle होगे तो हम बूल सकते कि O, A upon A, D is equal to O, C upon में आप पर आजएगा B, C अब आपको इसे solve करना है और यहाँ से आपके पास में values अभी के given है और उसको निंकाल करके solve करो और जल्दी से इस कांसर मेरे को बताओ कि comment section में A होगा B होगा C होगा D होगा जल्दी से इस कांसर बताओ यार बहुत ही होगा इस कांसर आपको बताना ही होगा बहुत ही जाद सिंपल है इसमें बस calculation है calculation आप करो इसके बाद में हमार पास में आता है question number 11 जिसके अंदर की कहा गया कि if the two tangent inclined at an angle of 60 degree and drawn to a circle of radius 3 cm then the length of each tangent is equal to तो इस question को solve करना बहुत ही जादा simple है अब देखो इसके अंदर क्या होगा कि एक circle है जिसके radius क्या है वो है O और A ये है 3 cm और फिर इससे एक दूर कहीं पर एक point है P जिसे कि क्या करा जा रहा है कि इसके उपर एक tangent draw करी गई है ठीक है इस तरीके से दो tangent draw करी गई है इस circle के उपर फिर इसमें कहा गया कि ये वाला जो angle है इसका पूरा वो कितना है वो है 60 degree तो आप ये जब बोल सकते हूं कि ये वाला जो angle है ये है 60 degree तो ये बचावा जो angle रहेगा ये रहेगा 30 degree क्योंकि दोनों के दोनों angle वराबर होते है ठीक है और फिर इसके बाद में अगर बात करे triangle AOP की तो जब ये triangle AOP है इसमें हम बात करें तो ये एक right angle triangle है right angle triangle इसलिए क्योंकि ये तो है tangent और ये है radius तो इनके बीच का जो angle है वो है 90 degree अब जब इनके बीच का angle 90 degree है तो आप यहां से बोल सकते हो कि 10 of 30 degree is equal to यहां पर रहेगा perpendicular upon में base अब perpendicular upon base रहेगा तो अब इसमें perpendicular क्या है base क्या है तो इसके सामने वाली जो side है ये वाली जो side है ये क्या हो जाएगी आपके पास में ये हो जाएगी perpendicular और इसके नीचे वाली जो side है ये क्या हो जाएगी तो simple साब बोला कि perpendicular क्या हो जाएगा OA और base क्या हो जाएगा AP और फिर इसके बाद में जब आप इसे solve करेंगे तो 1 अपन में under root of 3 is equal to OA की value आपको गिवन है 3 और divide by में आपर आजाएगा AP और यहां से जब आप AP को solve करेंगे तो यहां से आजाएगा 3 under root of 3 cm इसका correct answer ठीक है दे हो सकता है जब वो एक square के अंदर हो तो यह diagram हमने बना लिया कि square बाहरे उसके अंदर circle का area कितना हो सकता है ठीक है और यहां पर इसकी जो side given है वो है 6 cm इसकी पूरी side given है तो इसका मतलब ही हो गया कि जो अंदर वाला यह जो circle है इसका जो diameter है वो क्या है वो है 6 cm तो यहां से इसका diameter 6 cm हो गया तो हम बोल सकते है इसकी radius जो हो जाएगी d by 2 होती है तो इसकी radius हो जाएगी 6 by 2 3 cm इसकी होगी radius और यहां से अब इसके area की बात करें तो area निकालना बहुत ही जादा simple है वो होता है pi r square और यहां से जब आप इसको solve करेंगे pi into 3 का square और यहां से आजेगा 9 pi cm square इसका correct answer जो कि यहां पिद गिवन है यह हो गया इतना ज़दा simple था और फिर इसके बाद में चलते हम question no.13 के ओपर question no.13 जो है इसके अंदर कहा गए कि the sum of length, breadth and height of a cuboid is 6 under root of 3 cm मतलब L plus B plus of H is equal to यहां पर गिवन है 6 under root of 3 और यहां पर इसके साथ में गिवन है कि the length of the diagonal is 2 under root 3 cm मतलब जो diagonal है उसके जो length है वो है आपके पास में 2 under root of 3 cm अब इसके लिए अगर एक formula है अगर वो formula है याद नहीं है तो equation solve नहीं होगा अब वो formula कि है वो हम देखेंगे लेकिन जब ऐसा equation है जहां पर कि आपको कुछ भी नहीं दिख रहा कि कैसे करना है तो आपको simple से मैंने क कि दिमाग नहीं लगाना स्कॉयर करना है इसकॉयर करोगे आप यह first वाल equation में तो यहां से हो जाएगा l plus b plus h का whole square is equal to यहां पर हो जाएगा 6 under root of 3 का square और यहां से जब आप इसे solve करेंगे l square plus b square plus of यहां पर h square plus of 2 into lb plus of bh plus of यहां पर lh ठीक है और is equal to यहां पर हो जाएगा 36 6 into 3 जो किया हो जाएगा 108 और फिर यहां पर इसकी value किया रहेगी तो देखो diagonal जो होता है diagonal की जो formula होता है कि diagonal is equal to होता है under root of l square plus b square plus of h square ठीक है यह होता है इसका formula और यहां पर यह given है कि यह है 2 under root of 3 और यहां से जब आप इसको solve करेंगे तो यहां से आपके पास में में is equal to यहां पर 4 into 3 यहां आजएगा 12 ठीक है अब यह value आ गई और इस value को आपको क्या करना है कि यहां पर put करना है यह हो जाएगा 12 plus 2 into lb plus of bh plus of यहां पर आजएगा lh is equal to 108 और यहां से जब आप solve करेंगे तो यहां पर बजएगा lb plus of bh or plus of lh is equal to 108 minus 12 तो यहां पर बजएगा 96 ठीक है और यह जो लिखा हुआ है 2 into lb plus bh यह होता है total surface area of a cuboid जो कि यहां से आजएगा 96 और 96 होगे इसका एकदम से correct option then फिर इसके बाद में चलते हैं आपर question number 14 थी अंदर जिसके अंदर की कहा गया कि if the difference of the mode and median of data is 24 and difference of median and mean क्या होगा तो यहां पर आप बोल सकते हो कि जो mode है mode minus median क्या दिया हो है mode minus median जो given है वो है 24 यह है आपको first equation जो कि given है और हम में जो equation है पता वो यह है कि mode is equal to क्या होता है वो होता है आपके पास में 3 times of median माइनस यहाँ पर होता है वह होता है two times of mean ठीक है अब यह आपको given है और आपको relation पूझागे median में और mean में तो अब आपको क्या करना होगा कि आपको इसके इंदर value पूट कर दीने अब value आप किसकी put करोगे mode की अब mode की value क्या हो जाए कि mode is equal to हो जाएगा mode is equal to median और median plus of 24 ठीक है वह आपको put करना है तो यहाँ पर बोल सकते हो कि हो जाएगा median plus of 24 is equal to three times of median और फिर इसके बाद में आप राजाएगा minus of two times of mean ठीक है जब आप इसे solve करेंगे mean को इधर बेच दीदेए median को इधर लियाए तो यहाँ पर two mean और plus of 24 is equal to यहाँ पर हो जाएगा two times of median ठीक है और यहाँ से जब आप इसको solve करेंगे इन दोनों का difference तो यहाँ से difference आजाएगा 24 is equal to two times of median minus mean और यह थोड़ी राइटिंग गंदी होगी इसलिए थोड़ा इसको देख लेना और two से cancel out कर देंगे तो यहाँ पर आजाएगा 12 और 12 होगी इसको एक दम से correct answer इसके अंदर बस यही था है कि जिसको यह relation याद है उससे solve हो जाएगे जिसको relation याद नहीं वहाँ पर solve नहीं होगा फिर इसके बाद में हमार पास में आते question number 15 ने एक अच्छा question है एक अच्छी level का question है तो इसको ध्यान से सुनना इसमें कहा यह गया है कि the number of the revolution made by a circular wheel of a radius 0.25 meter in rolling a distance of 11 km मतलब यह है कि एक circle जो है जैसे किस तरीके से होता है यह पाया इसका आप लोग को दिया यह एक point है जैसे कि point मान लो कि मैंने इसके उपर मार कर दिया P तो यहाँ पर क्या होगा कि जब यह P point वापिस आएगा ना तो यह इतना ही चलेगा जितने की इसकी circumference है तो इसके पीछे का logic है कि आपको इसके circumference निकालना फिर total distance से compare करके आपको number of revolution निकालने तो सबसे पहल आप इसको solve करोगे तो 2 pi into r की जो value है वो है 0.25 या फिर आप इसको लिख सकते हो 1 by 4 तो यहां से इसकी value आजेगी आप पर pi by 2 ठीक ही होगा circumference अब जब circumference ही होगा तो आप इसको थोड़ा से simplify कर दो 22 upon 14 7 करके इसको यह कर दिया और फिर इसके आपर गीवन है कि जो total distance है total distance ह वो है 11 km और 11 km को आप लिख सकते हो 11,000 m क्योंकि यहां पर किसमें है यह मीटर में तो अगर आपको number of revolution निकाल ले है number of revolution तो आप क्या करोगे कि हापर total distance हो है 11,000 और divide by में आप क्या कर दोगे कि इसको simplify करके 22 upon 14 ठीक है इसको जब आप कैंसल करेंगे तो आप 7 बचेगे यहा 7,000, 7,000 होगे इसका एकदम से correct option फिर इसके बाद में चलते हैं next question number 16 में question number 16 ऐसे एक number का दिया है लेकिन यह जो question नहीं है दो number से कम का नहीं है बहुत एक बार अब जब इसको solution देखो की बोलो कि हा भाया यह सच में थोड़ा बड़ा question है इसमें कहा यह क्या है कि आपको the sum of the lower limits of a median and the model class क्या होगा तो सबसे पहले अगर बात करें model class तो model class निकालने का बहुत ही जादा simple है model class उसकी निकाली जाती है जिसके अंदर की maximum रहगा अब यहां पर maximum किसमें है maximum है आप पर 20 के अंदर है frequency तो इसकी model class क्या हो कि वह की 15 से लेकर के 20 तक अब जो median class अगर आपको 15 प्लस 12 प्लस 20 प्लस 9 और जब आप इसको एड करेंगे तो यह हो जाएगा 66 66 बाइटू करोगे तो यहां से आपके पास 33 तो यहां पर गया हो कि 33 and 34 वाली जो term है वो क्या हो जाएगी वो हो जाएगी आपके पास median class अब यह कैसे निकालो कि इसके लिए आपको निकालनी हो 5 से लेकर के 10 तक की जो frequency है वो कित्मी हो जाएगा आपके पास में 25 और फिर उसके बाद में 10 से लेकर के 15 तक की क्या हो जाएगी 37 तो मतलब क्या होगे यहां पर इसके बीच के जो term है वो कहां पर आजेगी इसके अंदर लाई करेगी ठीक है तो इसकी जो median class होगी वो कहां स में 10 से लेकर के 15 तक तो यहां पर sum of lower limit की बात करेगी तो 15 प्लस 10 कितना हो जाएगा 25 25 होगे इसका एकदम से correct answer अब इसके बाद में आता है question number 17 जिसके अंदर की कहा गया कि 2 dice are rolled simultaneously and what is the probability that 6 will come up at least once मतलब कहने का यह है कि एक बार 2 dice को roll करा जाते है तो जैसे कि 1 और 2 यह क्या ह पूछा किया है कि क्या होगा कि एक बार कम से कम 6 तो उसकी probability क्या होगी तो सबसे पहले हम बात करते कि जो sample space है वो कितना होगा तो अगर मान लोग की एक बार roll करते तो वहाँ पर 6 होता है लेकिन 2 बार roll कर रहे तो 6 into 6 sample space हो जाएगा 36 का मतलब यह भी बहुत सकते हो कि total number of the outcome हो सकते हैं वो 36 हो सकते हैं अब इसके बाद में बात करते हैं favorable outcome की favorable outcome का मतलब यह कि कम से कम एक बार चाहे तो यह हो सकता है कि 6,1 फिर उसके बाद में 6,2 और फिर उसके बाद में 6,3 और फिर इसके बाद में 6,4 क्योंकि सबी के अंदर एक एक बार 6 आ रहा है तो 6,5 और फि 3,6 भी हो सकता है, और 4,6 भी हो सकता है, और 5,6 भी हो सकता है, 6,6 एक बार ही काउंट होगा, ठीक है, अब इसके बाद में हमारे को निकालने है, प्रोबैबिलिटी, अब प्रोबैबिलिटी का निकालने है, प्रोबैबिलिटी निकालने है, कि at least 16, ठीक है, at least 16 की प्रोबैब 6, 7, 8, 9, 10, 11 11 हैं हमारे पास में favorable तो इसकी probability हो जाएगी 11 अपोन 36 और इसका हो गया correct answer C option अब इसके बाद में चलते हैं next की तरफ जो कि हमारे पास में गला question आता है जिसके अंदर की कहा गया है कि if the value of 510 beta is equal to 4 then find the value of this अब देखो इसके अंदर दो तरीके हैं एक तो तरीका है कि आप जाकर के अपनी pythagoras को लगाओ pythagoras दादो को याद करके उसको लगाओ और एक दूसरा तरीका जो कि मैं आपको बताता हम बहुत ज़्यादा simple है उससे कम time लगेगा कि 5 of 10 beta हमें given है कि is equal to 4 इसको हम थोड़ा simplify करके लिख सकते कि जो हमारा 10 of beta है is equal to यहाँ परोजएगा 4 by 5 और इसको आप perpendicular upon base मान करके pythagoras लगा करके solve करो लेकिन हम क्या है हम है smart तो हम क्या करेंगे कि यह जो हमारा expression given है कि 5 sin beta minus of 2 cos of beta divide by में क्या दिया हुए 5 sign of beta plus of 2 cos beta ठीक है तो अब यहाँ पर ध्यान से देखो कि क्या यहाँ पर हम इसमें 10 बना सकते हैं हम इसमें 10 आसानी से बना सकते हैं भो कैसे बना सकते हैं क्योंग restaurant 10 जो हता है वो होता है sign of upon में cos ठीक है तो अब यहाँ पर sign तो हमें दीख रहे हैं तो यहाँ पर यह बन जाएगा 5 into sin beta by हाँ पर हो जाएगा cos beta और minus of 2 into cos beta divide by में हाँ पर cos beta और फिर इसके बाद में हाँ पर plus में नीच आजाएगा 5 sin beta और फिर इसके बाद में cos beta और plus of 2 into cos beta divide by में cos beta ठीक है यह होगी है हमारे पास में यह time अब इसके बाद में इसको जब solve करेंगे तो यह तो क्या हो जागा यह तो जागा यह तो जागा 1 यह दोनों की दोनों 1 हो गए और यहाँ पर यह जो sin theta sin beta पहुन में cos beta यह तो हो गया 10 theta और 10 theta की value हो गी 4 by 5 तो इसको हम लिख देंगे 2 into 4 by मतलब गलत लिख दिया मैंने 2 की जगह पर यहाँ पर आगा 5 into 4 by 5 minus of 2 divide by में यहाँ पर आजएगा 5 into 4 by 5 plus of 2 तो यहाँ से जब आप solve करेंगे तो यहाँ पर आजएगा 4 minus 2 2 by 6 तो यहाँ पर इसको simplify कर गया आजएगा हमार पास में 1 by 3 तो 1 by 3 होगे इसका correct option आप दोनों से कर सकते हो अब जिसको लग रहा है यह इतनी महनतियों करनी हम उससे कर लेंगे तो उससे करके दिख लेना उसे थोड़ा ज्यादा लेंदी जाएगा ज्यादा calculation करनी पड़े ठी और इसके पीछे का logic यह है इस वज़े से हम इसको ऐसा करें तो इसमें कहा यह गया है कि आपको दो नंबर दिए गया है product of two number is 5780 और उनका HCF और LCM यह गिवन है तो सबसे पहले देख लेते कि क्या यह बात चाहिए तो जैसे कि इसके अंदर ही होता है कि A into B is equal to रहता है LCM into यहाँ पर रहता है HCF ठीक है तो अब देखो आप जब इसको multiply करोगे 17 into कितना है 340 क्योंकि LCM HCF दिया हुए 17 होडी दिया हुए 340 तो जब आप इसको solve को रहता है 5780 तो मतलब ऐसे दिशन तो क्या है यह तो हो क्या हमारा true ठीक है यह तो हो गया क्या हो यह गया true अब इसके होता है ठीक है लेकिन आप जब देखोगे कि यहाँ पर इसके पीछे का logic यह थोड़ी है इसके पीछे का logic यह है कि LCM जो और HCF का multiplication होता है वो बराबर होता है उसके product के अगर यह लिखा हुआ होता है यह वाला जो statement है वो लिखा होता है इसके पीछे का reason तो यह सही हो जाता statement दोनों true है पर यह जो reason है इसका correct explanation नहीं है तो B option इसका एकदम से right answer हो जाएगा then फिर इसके बाद में हमार पास में है अगला question question number 20, question number 20 के अंदर कहा गया है कि आपके पास में कुछ एक triangle के coordinates given है midpoint के coordinates given है जैसे कि D का coordinate है 3,5 और E का coordinate है minus 3,3 और यहाँ पर BC की जो length दिया पर वो दिवे 20 units हाँ तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि एक triangle draw करना है फिर उसके बाद में हाप पर midpoint किया दिया हुए यह ABC एक triangle है ठीक है ABC एक triangle है D और E इसके है midpoint और इनके coordinate दिया है आपको वो दिया है 3,5 और इसका coordinate दिया है minus of 3,3 और इसकी जो length है वो दिवे 20 unit ठीक है अब यह हमें given है question के अंदर अब हम अगर बात करें कि D E की length क्या होगी तो यहाँ से आप distance formula लगा करके इसको solve करेंगे under root of 3 plus 3 का whole square plus of यहाँ पर आजएगा 5 plus 3 का whole square क्योंकि यहाँ पर minus होते है और दोनों की दोनों negative value होते है positive made हो जाएगी तो यहाँ से आजएगा 36 plus of 64 का under root तो यहाँ से हमार पास में जो value आगी 10 ठीक है 10 unit आगे इसकी value ठीक है यह तो हो कि हमारा statement क्या है एकदम से अभी इसके बार में कुछ भी हम comment नहीं कर सकते है फिर इसके बाद में बोलते है कि the line joining the midpoint of two side of a triangle is parallel to third side हाँ एकदम से सही बात है जो हमारा DE है वो किसके parallel है BC के parallel है हाँ एकदम से correct है and it is equal to the half of it और यह इसका half है हाँ 20 units यह है तो यह इसका half है एकदम से correct है और यह इसका एकदम से correct explanation भी है तो यह भी true है और यह भी true है यह दोनो कि दोनों true हो गए और इसका सही है तो इसका answer आजए गहाँ पर यह option एकदम से correct है और आपको अगर science का sample paper देखना है कि science का paper कैसा होगा तो आप उसके लिए आपको video का link मिल जाएक वहाँ पर जाकर कि उसको देख सकते हैं और भी videos मिलेंगे आपको तो उसके लिए subscribe करना मत बूलना और लाइक जरूर से करना मिलते हैं आप लोग उस एकली वीडियो में